दोस्तों, अभी दो तीन महीने पहले की बात है, चैट जीपीटी से बहुत बड़े विद्वान आए थे। उनका कहना था कि ये तो होपलेस है, भारत जो है चैट जीपीटी के मुकाबले एआई कैपेबिलिटीज डेवलप नहीं कर सकता, ये दिक्कत है, वो दिक्कत है। चूंकि उन्होंने भारत को चेतावनी दी थी, इसलिए बात का बतंगड़ बन गया। उन्होंने सफाई दी, लेकिन उनके ऊपर जो दाग लगा वो साफ नहीं हो पाया। उसी बैकग्राउंड में दोस्तों अभी दो दिन पहले Modi साहब से मिले थे एनवीडिया के फाउंडर। दोस्तों, दुनिया भर में जो भी Artificial Intelligence की कैपेबिलिटीज हैं उसको डेवलप करने के लिए जो चिप लगती है, सेमीकंडक्टर हार्डवेयर लगता है, वो पूरा का पूरा एनवीडिया ने डेवलप किया है। ये दिग्गज अमेरिकी कंपनी है और एनवीडिया के फाउंडर ताइवान में पैदा हुए हैं। इसलिए दोस्तों आप सभी का कहना हमेशा से सही रहा है कि ताइवान के लोग बड़े महारथी है भाई साहब टेक्नोलॉजी के मामले में। उस ताइवान से भारत को हमेशा दूर रखा चीन ने, हमें वन China पॉलिसी को जबरदस्ती फॉलो करने के लिए चीन ने मजबूर किया। लेकिन दोस्तों Modi साहब चीन के उस ट्रैप को समझ गए और आज आप देख लीजिए वही अमेरिकन कंपनी एनवीडिया भारतीय कंपनी रिलायंस के साथ मिलकर भारत में एआई supercomputers बना रही है। और ये जो supercomputers बनेंगे वो अभी तक भारत में बनाए गए काम कर रहे supercomputers से कहीं ज्यादा तेज और ताकतवर होंगे। सबसे बड़ी बात यह है कि एनवीडिया जहां टेक्नोलॉजी देगी, हार्डवेयर देगी, वहीं इस पूरे सपने को सफल करने की जिम्मेदारी रिलायंस ने उठाई है। वो Artificial Intelligence पर आधारित एप्लीकेशन डेवलप करेंगे जो सभी प्रमुख भारतीय भाषाओं में ऑपरेट कर पाएंगे। मतलब एआई का लाभ एक आम भारतीय को मिले वह सुनिश्चित होगा इस घटनाक्रम से। लोग बाग कहते हैं कि एआई के आने से 90% जॉब अगले 10 साल में खत्म हो जाएंगे, लेकिन दोस्तों आज ये घटनाक्रम जो हो रहा है उससे पक्का होगा कि भारत में एआई के माध्यम से नए रोजगार के अवसर बड़े पैमाने पर पैदा होंगे। और दोस्तों रिलायंस पूरी दुनिया में फेमस है अच्छी सर्विस सस्ते दाम पर देने के लिए, इसलिए उम्मीद की जा सकती है कि जो एआई कैपेबिलिटीज Reliance-NVIDIA के साथ मिलकर डेवलप करेगी वो आम भारतीय की जेब पर ज्यादा बुरा प्रभाव नहीं डालेगी। इनफैक्ट इनकी सभी सर्विसेज फ्री होंगी, ऐसी हम उम्मीद रख सकते हैं। जहां तक दोस्तों एनवीडिया का सवाल है, ये जो रिवॉल्यूशन चालू हो रही है उसका अंदाजा आपको इस बात से लग जाएगा कि पिछले एक साल में अमेरिकी स्टॉक मार्केट में एनवीडिया का शेयर ढाई गुना हो गया है।
बहुत तेज गति से ये कंपनी आगे बढ़ रही है और अब भारत में इसको मिला है रिलायंस का सहयोग। आज का दिन सबसे ज्यादा बुरा होगा चैट जीपीटी के सैम अल्टमन के लिए। आज वो सोच रहे होंगे कि किस बुरी घड़ी में हमने हवाबाजी भारत में जाके करी थी। भारत ने तो भैया चैट जीपीटी से मुकाबला छोड़ दीजिए, उसको दफनाने की व्यवस्था कर ली है। ये बात अलग है कि चूंकि Modi साहब से मिलने के बाद ये पूरा घटनाक्रम हुआ है, इसलिए भारत में जो India गठबंधन है उसके नेताओं को बड़ा बुरा लगेगा कि Modi देखो फिर अपने दोस्तों को प्रोजेक्ट दे रहा है, Modi के कारण सिर्फ गुजरात आगे बढ़ रहा है। दोस्तों, यदि संकुचित राजनीतिक नजरिए से देखा जाए तो हमेशा बाल की खाल निकालने के मौके मिल जाएंगे, लेकिन दोस्तों इतिहास गवाह है कि रिलायंस जियो का जन्म हुआ था यूपीए शासनकाल में और वो कुमारावस्था युवावस्था में पहुंचा Modi शासनकाल में। इसलिए चाहे अडानी हो चाहे अंबानी हो, इनका धंधा कभी नहीं रुकता, चाहे आज बीजेपी की सरकार हो या कल India की सरकार हो। भारत आगे बढ़ता रहा है और बढ़ता रहेगा, ये पूरी दुनिया मान चुकी है। वक्त आ गया है कि ये जो तथाकथित छोटे भैया India के नेता हैं वो भी ये बात स्वीकार कर लें, वो भी खुले में आकर। और हाँ दोस्तों, Share Market में सफलता प्राप्त करने के लिए टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस की दो कलाएं बेहद जरूरी होती हैं सीखने के लिए। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, क्लिक करके अपना पसंदीदा कोर्स अभी के अभी ज्वाइन कर लीजिएगा।